Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में न्यू रिक्रूटमेंट की डिस्कस करने वाले हैं, जो कि वैकेंसीज आउट की गई है डीआरडीओ से, defence research and development organisation की तरफ से, डीआरडीएल की तरफ से यहाँ पर वैकेंसीज निकाली गई है, जिसे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ये वैकेंसीज अप्रेंटिसशिप की है, टेंथ पास आईटीआई एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। फॉर्म कैसे फिल करनी है, eligibility condition A to Z process बताने वाला हूँ। और मैं एक इस टॉपिक पे डिस्कस करने वाला हूँ कि डीआरडीओ एमटीएस का एग्जाम्स आखिर कब तक होगी। मतलब हद है भाई साहब, इस एमटीएस ने क्या आ, खा के फॉर्म फिल किया है कि अभी तक सोया बैठा है, इसका कोई ठिकाना नहीं है। काफ़ी सारे स्टूडेंट comment करते रहते हैं, इसलिए मैं कोई स्पेशल वीडियो नहीं ला सकता अभी फ़िलहाल, जब तक ऑफिशियल कोई अपडेट नहीं आ जाती डीआरडीओ एमटीएस एग्जाम को लेकर। इसीलिए मैं इसी में ऐड करके बता दूंगा आपको कि डीआरडीओ एमटीएस का एग्जाम जो है वो कब तक आपकी हो सकती है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज ये Official notification जो कि रिलीज़ की गई है, डीआरडीओ की एक डिवीजन है डिफेंस इलेक्ट्रॉनिक्स research laboratory, यानी कि डीईआरएल से वैकेंसीज निकाली गई है, जिसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में स्थित है। अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 के तहत आपकी यहाँ पर पोस्टिंग होने वाली है हैदराबाद रिक्रूटमेंट में। यहाँ पर एक्स आईटीआई ट्रेड इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। There was various trade recruitment out की गई, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, इलेक्ट्रिकल और फिटर, पेंटर, ड्राफ्टमैन, और यहाँ पर आर एन ए सी के लिए ना सब फाइबर रेफ्रिजरेटर जो आपका प्लास्टिक प्रोसेसन होता है ना, उसमें वैकेंसीज है। उसके बाद I T I Copa की वैकेंसी है, diesel mechanic, data entry operator और फोटोग्राफी के लिए। बेशक वैकेंसी थोड़ी सी कम लगेगी आपको, लेकिन यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं रिलेवेंट ट्रेड वाले, जहाँ पर आपकी जो स्टाइपेंड सात हज़ार सात सौ से लेकर आठ हज़ार पचास रुपये आपको मिलने वाली है। जिसका दो साल वाले ट्रेड है ना, उसको आठ हज़ार पचास रुपये मिलेगी, एक साल वालों को सात हज़ार सात सौ। यहाँ पर इलेक्ट्रिकल है तो इलेक्ट्रिशियन और यहाँ पर वायरमैन दोनों अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की मैं यहाँ पर डिस्कस करने जाऊँ तो पंद्रह साल से लेकर चौबीस साल के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस जो आपकी होगी वो ऑनलाइन मेरिट बेस पे आपकी होने वाली है। फॉर्म आपको ऑनलाइन फिल करना है, जिसके लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी चार्ज वगैरह आपको नहीं देनी होगी। और यहाँ पर दो क्राइटेरिया आपको फॉलो करना है एप्लीकेशन का, क्या क्या मैं बता देता हूँ। सबसे पहले ऑनलाइन फॉर्म आपको एस्टैब्लिशमेंट पे सर्च करनी है, D R D O D R E D E R L करके, याद रखना डी एल आर एल करके आपको research करनी होगी यहाँ पे विड्रॉ। अदरवाइज उसके बाद क्या करनी है, आपको अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे अप्लाई करना है, then उसका रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पर मिलनी चाहिए। उसके बाद ये ऑफिशियल जो है ऑफलाइन फॉर्म है, इसको आपको फिल करनी है। फिल करने के बाद आपको रिलेवेंट एक ईमेल आईडी दी गई है, पीडीएफ के साथ इसके रिलेवेंट जो भी डॉक्यूमेंट्स होगी इस ईमेल आईडी पे आपको जो है वो सेंड करनी है। कब तक लास्ट डेट है, दस दिन रखा गया है फॉर पब्लिकेशन एडवर्टाइजमेंट। तो एडवर्टाइजमेंट जो आपकी पब्लिश की गई है आप यहाँ पर देख सकते हैं एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में बारह से अठारह फरवरी वाले, यानी कि अगर आप मान चलो कि बारह तो लगभग बाईस तक इसका जो फॉर्म है लास्ट डेट इसका रखा गया है गाइस। तो फॉर्म बेसिकली आप देख सकते हैं, इसको प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा ए फोर साइज़ में पेपर में, और यहाँ पे basic details apprenticeship ID fill करनी है, यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर, सेल्फ रिसेंट करके, यानी सेल्फ अटेस्टेड आपका खुद का सिग्नेचर होना चाहिए, फोटोग्राफ चिपका देना, कौन सा ट्रेड है इस पर सिंपली टिक कर देना, name, father's name, nationality, DOB अपना, और यहाँ पे email ID, mobile number, Aadhaar number, address और permanent address, qualifications without and with ITI। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं एग्जामिनेशन डिग्री वगैरह कौन कौन से पास आउट किए, ये सब सारी चीज़ें करें, यहाँ पर सिग्नेचर करें, स्कैन करें और यहाँ पर सेंड कर दें। तो ये रही आपकी डीआरडीओ से जो वैकेंसीज आ गई, एप्लीकेशन प्रोसेस, फॉर्म प्रोसेस और सारी चीज़ें की मैं बता चुका हूँ। अब यहाँ पर मैं बात करता हूँ कि DRDO MTS एग्जाम्स को लेकर, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पर बात करने लगे हैं सर इसकी एग्जामिनेशन कम होगी, इसकी कोई अपडेट दीजिए। हालांकि जब भी डीआरडीओ की वैकेंसीज आती है कम से कम एक से दो महीने में आ ही जाती है, हर महीने में निकलती है, तो एक बार मैं अपडेट दे देता हूँ। तो इस बार भी देखिए ऑफिशियल की मैं बात करूँ तो इसकी एग्जामिनेशन की कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है, बट I think इसकी जो यहाँ पर जितने भी रिसोर्सेस हैं कहीं ना कहीं आपकी एग्जाम्स जो है वो अप्रैल में आपकी एग्जाम्स डेट आ सकती है। तो जितने भी कैंडिडेट हैं मेरे पास यही है, काफ़ी जितने भी मेरे research होते हैं इतना पता करके बस मैं आपको यही बता सकता हूँ कि अप्रैल से मई के बीच में एग्ज़ाम डेट आपकी रिलीज़ हो सकती है। यही इसकी ऑर्गेनाइजेशन एंड जो भी आपकी डिटेल्स है वो बताती है। बाकी बात मैं एक बात हमेशा आपको बताना चाहूँगा, किसी भी एग्ज़ाम्स की या फिर किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमेशा कंटिन्यू रखिए, प्लस एडवर्टाइजमेंट आपको उसमें ज़्यादा मतलब जो क्या है ना कि एडवांटेज उसको मत दीजिए, कहीं ना कहीं आप एक्स्ट्रा स्किल्ड में पे फोकस कीजिएगा। इसमें आपकी लाइफ के लिए बात कर रहा हूँ, चाहे आप लाइफ में अप्रेंटिसशिप कर रहे हैं, जॉब्स कर रहे हैं, that is not matter. किसी भी चीज़ में कहीं पर भी वैकेंसीज आती हो, चाहे वो प्राइवेट की हो, कॉन्ट्रैक्ट की हो, ज़रूर अप्लाई करें। एज अ स्किल्ड तो आपको मिलेगी आने वाले समय में, क्योंकि स्किल्ड पे ही फोकस होगा और ख़ास करके IT sector की डिमांड बढ़ने वाली है, तो उस फील्ड में ज़्यादा फोकस करो, उस फील्ड में ज़्यादा स्किल्ड करो। अगर आपको चाहिए कि IT sector में कि कौन कौन से स्किल पे हमें फोकस करनी चाहिए, कौन सी स्किल हमें सीखनी चाहिए, अगर स्किल आपके पास होगी ना, जो न्यू स्किल्स अभी हाईटेक टेक्नोलॉजी में इंडिया डेवलप कर रहा है, उस तरह की IT sector के स्किल्स आपके पास होगी, तो यकीन मानिएगा इस आपके जॉब की ज़रूरत आपको पड़ेगी नहीं। आपके पास इसकी इतनी स्किल्स आ जाएगी, आप खुद घर बैठे अर्निंग कर सकते हो, अच्छा खासा सैलरी आप खुद मंथली कमा सकते हो, जिसके लिए जॉब्स की नीड आपको नहीं होगी। मैं आपको बताने वाला हूँ हर एक चीज़। तो अगर इस तरह की टॉपिक्स पे आपको वीडियो चाहिए ज़रूर बताइए, ज़रूर comment कीजिएगा। और मैं एक फ्रेंड मानो, सर मानो, आप जो भी मुझे मानते हो, मेरी रिक्वेस्टेड होगी कि स्किल्ड पर फोकस करो जिसमें आपकी लाइफ सिक्योर होने वाली है। नहीं तो गवर्नमेंट जॉब एक दिन इतिहास बन के रह जाएगा, जैसा सिचुएशन आजकल की डेट में इंडिया में बन रहा है। ओके, तो यही डिटेल्स देना था मेरी। होपफुली वीडियो इस पर लगी हो, please like share and subscribe करें। नोटिफिकेशन लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, आराम से डाउनलोड कर सकते हो आप। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।